बच्चों, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? आशा है आप सब अच्छे होंगे। आपका स्वागत है इस कक्षा में। बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन का तीसरा पाठ बस की यात्रा पढ़ेंगे। इसके लेखक हैं हरिशंकर परसाई जी, जो कि हिंदी के एक जाने माने व्यंग्यकार हैं। व्यंग्य का अर्थ होता है मजाक उड़ाना, उपहास करना या ताना मारना। हरिशंकर परसाई जी हिंदी के एक पहले ऐसे साहित्यकार हैं जिन्होंने व्यंग्य को मनोरंजन तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि उसे समाज की वास्तविकताओं से जोड़कर साहित्य में एक सम्मानपूर्ण स्थान दिलवाया। बस की यात्रा पाठ में हरिशंकर परसाई जी ने यातायात की दुर्व्यवस्था पर करारा व्यंग्य किया है। तो चलिए सुनिए इस पाठ को और आनंद लीजिए, क्योंकि हर शब्द में, हर पंक्ति में कोई ना कोई व्यंग्य छिपा है। तो आइए पाठ आरंभ करते हैं। पाठ तीन, बस की यात्रा। हम पाँच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है, जो जबलपुर की ट्रेन से मिला देती है। सुबह घर पहुँच जाएँगे। हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना ज़रूरी था। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते। क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं, बस डाकिन है। बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। खूब वयोवृद्ध थी, सदियों के अनुभव के निशान लिए हुए थी। लोग इसलिए इससे सफ़र नहीं करना चाहते कि वृद्धावस्था में इसे कष्ट होगा। ये बस पूजा के योग्य थी, उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? बस कंपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस से जा रहे थे। हमने उनसे पूछा, ये बस चलती भी है? वह बोले, चलती क्यों नहीं है जी, अभी चलेगी। हमने कहा, वही तो हम देखना चाहते हैं, अपने आप चलती है ये? हाँ जी, और कैसे चलेगी?
गजब हो गया। ऐसी बस अपने आप चलती है, हम आगा पीछा करने लगे। डॉक्टर मित्र ने कहा, डरो मत, चलो, बस अनुभवी है, नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है, हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी। हम बैठ गए। जो छोड़ने आए थे, वे इस तरह से देख रहे थे जैसे अंतिम विदा दे रहे हैं। उनकी आँखें कह रही थी, आना जाना तो लगा ही रहता है, आया है सो जाएगा, राजा रंग फकीर। आदमी को कूच करने के लिए एक निमित्त चाहिए। इंजन सचमुच स्टार्ट हो गया, ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं। कांच बहुत कम बचे थे। जो बचे थे उनसे हमें बचना था। हम फौरन खिड़की से दूर सरक गए। इंजन चल रहा था। हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है। बस सचमुच चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलनों के वक्त अवश्य जवान रही होगी। उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी। हर हिस्सा दूसरे से असहयोग कर रहा था। पूरी बस सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रही थी। सीट का बॉडी से असहयोग चल रहा था। कभी लगता सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल गई है, कभी लगता कि सीट को छोड़कर बॉडी आगे भागी जा रही है। आठ दस मील चलने पर सारे भेदभाव मिट गए। ये समझ नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है। एकाएक बस रुक गई। मालूम हुआ कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रोल निकालकर उसे बगल में रखा और नली डालकर इंजन में भेजने लगा। अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सेदार इंजन को निकालकर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रोल पिलाएँगे, जैसे माँ बच्चे के मुँह में दूध की शीशी लगाती है। बस की रफ्तार अब पंद्रह बीस मील हो गई थी। मुझे उसके किसी हिस्से पर भरोसा नहीं था। ब्रेक फेल हो सकता था, स्टीयरिंग टूट सकता है। प्रकृति के दृश्य बहुत लुभावने थे। दोनों तरफ हरे भरे पेड़ थे जिन पर पक्षी बैठे थे।
मैं हर पेड़ को अपना दुश्मन समझ रहा था। जो भी पेड़ आता, डर लगता कि इससे बस टकराएगी। वह निकल जाता तो दूसरे पेड़ का इंतज़ार करता। झील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी। एकाएक फिर बस रुकी। ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबें की, पर वह नहीं चली। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया था। कंपनी के हिस्सेदार कह रहे थे, बस तो फ़र्स्ट क्लास है जी, ये तो इत्तेफाक की बात है। क्षीण चांदनी में वृक्षों की छाया के नीचे वह बस बड़ी दयनीय लग रही थी। लगता जैसे कोई वृद्धा थक कर बैठ गई हो। हमें ग्लानि हो रही थी कि बेचारी पर लदकर हम चले आ रहे हैं। अगर इसका प्राणांत हो गया तो इस बियाबान में हमें इसकी अंत्येष्टि करनी पड़ेगी। हिस्सेदार साहब ने इंजन खोला और कुछ सुधारा। बस आगे चली। उसकी चाल और कम हो गई थी। धीरे धीरे वृद्धा की आँखों की ज्योति जाने लगी। चांदनी में रास्ता टटोल कर वह रेंग रही थी। आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती, निकल जाओ बेटी, अपनी तो वह उम्र ही नहीं रही। एक पुलिया के ऊपर पहुँचे ही थे कि एक टायर फिस करके बैठ गया। वह बहुत ज़ोर से हिलकर थम गई। अगर स्पीड में होती तो उछलकर नाले में गिर जाती। मैंने उस बस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ़ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। वह टायरों की हालत जानते हैं, फिर भी जान हथेली पर लेकर इसी बस से सफ़र कर रहे हैं। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। सोचा, इस आदमी के साहस और बलिदान भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा है। इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए था। अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सब मर जाते तो देवता बाहें पसारे इसका इंतज़ार करते। कहते, वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिए। मर गया पर टायर नहीं बदला।
दूसरा घिसा टायर लगाकर बस फिर चली। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना क्या कहीं भी, कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। लगता था ज़िंदगी इसी बस में गुजारनी है और इससे सीधे उस लोक को प्रयाण कर जाना है। इस पृथ्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है। हमारी बेताबी, तनाव खत्म हो गए। हम बड़े इत्मीनान से घर की तरह बैठ गए। चिंता जाती रही, हँसी मजाक चालू हो गया। तो बच्चों, आपने कहानी सुन ली। बच्चों, कहा जाता है कि कहानियाँ या साहित्य हमारे जीवन का प्रतिबिंब होता है। तो इस कहानी के माध्यम से हमने देखा कि कई बार किस तरह से विपरीत परिस्थितियों का सामना भी हमें करना पड़ सकता है। ऐसे समय में हमें अपना संतुलन नहीं खोना चाहिए, उसे बनाए रखना चाहिए। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि किस तरह से कुछ लोग सिर्फ पैसा कमाने के लिए दूसरे लोगों के जीवन को दांव पर लगा देते हैं। उनके लिए पैसा ही सब कुछ है। इस कहानी में तो वह व्यक्ति खुद भी अपनी जान भी दांव पर लगाने को तैयार है, लेकिन पैसा खर्च नहीं करने को तैयार। इसके साथ साथ हमारे देश में बहुत से स्थानों पर यातायात का कैसा बुरा हाल है, ये भी हम देख पाए। तो बच्चों, आइए अब हम आगे बढ़ते हुए कुछ गतिविधियाँ करते हैं और इसके द्वारा हम पाठ में आई बातों को दोहराएंगे। तो चलिए पहली गतिविधि शुरू करते हैं। बच्चों, पाठ में कुछ शब्द आए थे, उन्हें मैं अब बोलूँगी और आपको बताना है कि उनका अर्थ क्या है। आपकी सुविधा के लिए मैं उन शब्दों के लिए कुछ वाक्य भी बोलूँगी। उन शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करके आपको सुनाऊंगी। अर्थ समझ आए तो उत्तर दीजिए। ठीक है बच्चों, पहला शब्द है निमित्त। वाक्य सुनिए। रावण ने बहुत बुरे कार्य किए थे, उसके बुरे कार्य ही उसके विनाश के निमित्त बने। आशा है समझ आ गया होगा आपको निमित्त का अर्थ कारण या साधन। दूसरा शब्द है इत्तेफाक। इसका वाक्य सुनिए। मैं अपने मित्र से मिलने जा रहा था कि इत्तेफाक से वह मुझे रास्ते में ही मिल गया। ये तो समझ आ गया होगा बच्चों, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। संयोग से।
आगे बढ़ते हैं। बियाबान, ये शब्द तो आपने काफ़ी बार सुना होगा। वाक्य इसका मैं बनाकर सुनाती हूँ आपको। रात के समय इस बियाबान से कोई नहीं गुजरता, क्योंकि यहाँ बहुत से जंगली जानवर होते हैं। समझ आ गया बियाबान का अर्थ ना? बहुत अच्छे। आगे चलते हैं। अंत्येष्टि, वाक्य इसका सुनिए। कल एक बड़े नेता की मृत्यु हो गई। अपने प्रिय नेता की अंत्येष्टि में सारा शहर रो रहा था। समझ आ गया बच्चों? बहुत अच्छे। आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है प्रयाण। प्रयाण क्या होता है? इसको मैं वाक्य में प्रयोग कर रही हूँ। कल हमारे एक वृद्ध पड़ोसी प्रयाण कर गए। वे बहुत भले व्यक्ति थे। समझ में आ गया होगा ये भी आपको। अब अगले शब्द की ओर बढ़ते हैं। वयोवृद्ध। मेरी दादी वयोवृद्ध हो गई हैं, मुश्किल से ही चल पाती हैं। वयोवृद्ध यानी कि बूढ़ी। अगला शब्द है वृद्धावस्था। पाठ के अंदर लेखक ने बस के लिए प्रयोग किया था ये। मैं इसे इस प्रकार प्रयोग कर रही हूँ। मेरे दादाजी वृद्धावस्था के कारण कमज़ोर हो गए हैं, बिस्तर से भी उठ नहीं पाते। ठीक है बच्चों, अब हम दूसरी गतिविधि करेंगे। दूसरी गतिविधि में बच्चों मैं आपसे कुछ छोटी-छोटी बातें पूछूंगी, तो आइए शुरू करते हैं। अच्छा बताइए कि लेखक को क्या देखकर लगा कि बस चल नहीं पाएगी? ऐसा क्या देखा लेखक ने? आप सब बातें बता सकते हो, एक एक करके बताइए। सबसे पहले तो उन्होंने बस को देखा, बस की हालत देखी। फिर जब बस के अंदर गए तो क्या देखा? सीटें देखी, खिड़कियां देखी, सब कुछ टूटा फूटा था। ठीक है, तो इसलिए उन्हें लगा कि बस चल नहीं पाएगी। तो बच्चों, लेखक के अनुसार बस किस अवस्था से गुजर रही थी या किस अवस्था में है? वृद्धावस्था में। सही कहा आप लोगों ने। आगे बताइए कि लेखक और उसके मित्र कुल कितने सदस्य थे जिन्हें बस की यात्रा करनी थी? अगर आपने पाठ को ध्यान से सुना है तो आपको याद होना चाहिए। जी हाँ, पांच लोग थे। अच्छा बच्चों, आपको बस की यात्रा के लेखक याद है कौन है? मैंने बताया था शुरू में। लेखक हैं हरिशंकर परसाई जी।
अच्छा ये बताओ, पहली बार बस किस कारण रुकी? बताइए उत्तर क्या हो सकता है इसका? पहली बार बस क्यों रुकी थी? क्योंकि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया था। अगला प्रश्न, कंपनी के हिस्सेदार ने बस की हालत के लिए क्या कहा? आपको याद है वह बात जो उन्होंने कही थी? कंपनी के हिस्सेदार ने बस की हालत के लिए कहा था कि बस तो फ़र्स्ट क्लास है जी। अगला प्रश्न देखिए। लेखक के अनुसार देवता बाहें पसार कर किसका स्वागत करते और क्यों? क्या उत्तर हो सकता है इसका? उत्तर है, लेखक के अनुसार देवता बाहें पसार कर कंपनी के हिस्सेदार का स्वागत करते। क्यों? क्योंकि वे एक टायर न बदलवा सके और अपना बलिदान कर दिया। बच्चों, यह वाक्य लेखक ने व्यंग्य में कहा है। अगला प्रश्न देखिए। लोगों ने बस को डाकिन क्यों कहा था? क्या कारण है? लोगों ने बस को डाकिन कहा क्योंकि इस बस से यात्रा करने वाले लोगों का वह सुख चैन लूट लेती थी, उन्हें परेशान कर देती थी। चलिए अगली गतिविधि की ओर बढ़ते हैं। अभी तक आपसे छोटे-छोटे प्रश्न ही मैंने पूछे हैं। अब आपसे मैं कुछ विशेष बातें पूछने जा रही हूँ, व्यंग्य का अर्थ पूछने जा रही हूँ। जो वाक्य लेखक ने व्यंग्य में कहे हैं उनका अर्थ अब आप समझाइए। पहला वाक्य था बच्चों, मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। ऐसा क्यों कहा है लेखक ने? बताइए तो जरा, सोचिए। बस की हालत बहुत खस्ता थी। लेखक के अनुसार उस बस के अंदर बैठना अपने प्राणों का बलिदान देने जैसा था। और हिस्सेदार साहब तो बस की हालत जानते थे, फिर भी उसी से सफ़र कर रहे थे। लेखक को लगा, हम सबसे महान तो यही आदमी है। इसकी ऐसी हालत देखकर भी प्राणों की परवाह न करके इस पर बैठा है। इसलिए लेखक को उस पर विशेष श्रद्धा जग गई। अगला वाक्य ऐसा ही एक और है बच्चों। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते। तो आप बताइए सोच समझकर, लोगों ने ऐसा क्यों कहा होगा लेखक से?
लोगों ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वे जानते थे कि बस की हालत बहुत खराब है और इसका कोई भरोसा नहीं है कि कब कहाँ खराब हो जाए। वैसे तो उसे देखकर स्वयं ही अंदाज़ा लग जाता था कि पता नहीं कब खराब हो जाए या दुर्घटना कर बैठे। अगली पंक्ति देखिए। ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं। इसका विस्तार आप बताइए, क्या है इसका अर्थ? विस्तार से बताइए ज़रा। जब इंजन स्टार्ट किया, तब सारी बस झनझनाने लगी। लेखक को ऐसा प्रतीत हुआ कि पूरी बस ही इंजन है। इंजन तो हिलता है जब स्टार्ट होता है, लेकिन यहाँ पूरी बस हिल रही थी। उन्हें लगा मानो वे बस के भीतर न बैठकर इंजन के भीतर बैठे हैं। अर्थात इंजन के स्टार्ट होने पर इंजन के पुर्जों की भांति ही बस के यात्री हिल रहे थे। फिर अगला व्यंग्य है जो कि लेखक ने कहा था, गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है। कब कहा था लेखक ने और किससे कहा था? तो बस की वर्तमान स्थिति को देखते हुए इस प्रकार का आश्चर्य व्यक्त करना स्वाभाविक था। देखने से लग नहीं रहा था कि बस चलती भी होगी, परंतु जब लेखक ने बस के हिस्सेदार साहब से पूछा तो उसने कहा, चलेगी ही नहीं, अपने आप चलेगी। तब ये वाक्य लेखक ने कहा था। फिर लेखक कहते हैं, मैं हर पेड़ को अपना दुश्मन समझ रहा था। क्या अर्थ है इस पंक्ति का बच्चों? बस की जर्जर अवस्था के कारण बस डगमगाती हुई धीरे-धीरे आगे बढ़ रही थी। ऐसे में लेखक को डर लग रहा था कि कहीं उसकी बस किसी पेड़ से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त न हो जाए। यही वजह है कि लेखक को हर पेड़ अपना दुश्मन लग रहा था। पाठ में लेखक ने स्वतंत्रता संग्राम के दो आंदोलनों का नाम लिया है। बताइए, आप इनके बारे में क्या जानते हैं और बस की हालत से इनका क्या संबंध है? लेखक ने क्या कहा था? असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन। उन्होंने कहा था कि बस इन दोनों आंदोलनों के समय रही होगी, इसीलिए उसे पता है कि कैसे असहयोग किया जाता है और कैसे अवज्ञा की जाती है। तो इसका क्या उत्तर दोगे बच्चों?
सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में 1930 में अंग्रेज़ी सरकार से असहयोग करने तथा पूर्ण स्वाधीनता प्राप्त करने के लिए किया गया था। लेखक ने व्यंग्य में कहा है कि बस सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय जवान रही होगी और उसे असहयोग व अवज्ञा करने की ट्रेनिंग मिल चुकी है। लेखक इस प्रतीकात्मक भाषा के माध्यम से ये बताना चाह रहे हैं कि बस विनयपूर्वक अपने मालिक व यात्रियों से उसे स्वतंत्र करने का अनुरोध कर रही है। अब हम भाषा की बात करेंगे। बच्चों, यह वाक्य देखिए पाठ में से एक वाक्य है, कांच बहुत कम बचे थे, जो बचे थे उनसे हमें बचना था। इस वाक्य में बच शब्द का दो भिन्न अर्थों में प्रयोग हुआ है, भिन्न प्रकार से प्रयोग हुआ है। बच शब्द के दो भिन्न अर्थ हैं, शेष रहना, जैसे मेरे पास केवल दस रुपए बचे हैं, और दूसरा है सावधान रहना, इस मौसम से बचकर रहना। बच्चों, इस तरह के शब्द जिनके दो या दो से ज़्यादा अर्थ हों, अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। आइए ऐसे कुछ और शब्दों का प्रयोग करके देखते हैं। जैसे कि शब्द है बस, किन दो अलग अर्थों में हम इनका प्रयोग कर सकते हैं? बस से दिल्ली जाना होगा, और दूसरा अब बस करो, बहुत हो गया। फिर एक शब्द है बच्चों आम। जैसे आम एक फल होता है, गर्मी के मौसम में आम मिलते हैं। और दूसरा आम आदमी को पूछने वाला कोई नहीं है। तो इस प्रकार हमने इसे दो अर्थों में प्रयोग किया। आगे देखिए शब्द है कल। जैसे कि इसे प्रयोग कर सकते हैं, सारा काम करके ही उसे कल पड़ा, यानी चैन पड़ा। और दूसरा, आज का काम कल पर मत छोड़ो। फिर एक शब्द है कनक। आजकल कनक की कटाई का मौसम है, ये तो हुई गेहूँ। और दूसरा, मेरी माँ ने कनक के गहने बनवाए हैं, यानी सोना। फिर बच्चों ये बहुत आसान सा शब्द है उत्तर। कैसे इसे दो बार प्रयोग करेंगे दो अर्थों में? आपका उत्तर सही है, एक प्रयोग ये हुआ। और दूसरा, भारत की उत्तर दिशा में हिमालय खड़ा है, तो दो प्रयोग हो गए। फिर है जल।
थोड़ा ठंडा जल दीजिए। और दूसरा, आग फैलने से सारा जंगल जल गया। एक और शब्द देखिए, हार। खेल में हार कर वह उदास हो गया और फूलों का हार बहुत सुंदर था। ठीक है बच्चों, ये तो बहुत आसान था। भाषा में हम इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल आमतौर पर करते हैं। अब हम पढ़ेंगे विशेषण। आपको सबको पता है विशेषण क्या होता है। संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जैसे अच्छा लड़का, तीन पुस्तकें, नई कलम, महान आदमी इत्यादि। इसमें अच्छा, तीन, नई और महान शब्द विशेषण हैं, जो कि लड़का, पुस्तकें, कलम व आदमी शब्दों की विशेषता बता रहे हैं। हिंदी में विशेषण चार प्रकार के होते हैं, जैसे गुणवाचक विशेषण, जिस विशेषण से किसी संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, आकार, अवस्था, स्थान आदि का बोध हो, उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। गुण यानी जैसे अच्छा, चालाक, बुद्धिमान आदि। दोष कैसे हो सकते हैं? बुरा, गंदा, दुष्ट आदि। रंग काला, लाल, आकार लंबा, छोटा, गोल और अवस्था बीमार, घायल और स्थान जैसे ग्रामीण, शहरी आदि। दूसरा भेद है बच्चों परिमाणवाचक। परिमाणवाचक विशेषण जिससे किसी चीज़ के परिमाण का बोध होता है, जैसे थोड़ा पानी, एक किलो दूध। उसके बाद आता है संख्यावाचक विशेषण, जिससे किसी चीज़ की संख्या का बोध होता है, वह संख्यावाचक विशेषण कहलाता है, जैसे एक किताब, दो मनुष्य, तीन लड़के इत्यादि। फिर चौथा भाग है बच्चों सार्वनामिक विशेषण, जो सर्वनाम शब्द संज्ञा के पहले लगकर उसकी विशेषता बताते हैं, वे सार्वनामिक या संकेतवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे यह किताब, वह मनुष्य, यह लड़का। आइए अब हम कुछ विशेषणों का अभ्यास कर लेते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में विशेषण रेखांकित आपने करने हैं और साथ-साथ उनका भेद भी बताना है। सुनिए पहला वाक्य, बदलू मुझे सुंदर गोलियाँ बनाकर देता था। यहाँ पर कौन सा शब्द विशेषण है?
गोलियों की विशेषता बता रहा है शब्द सुंदर। तो सुंदर शब्द विशेषण है और कौन सा विशेषण है ये? गुणवाचक विशेषण। सही कहा आपने। दूसरा वाक्य, बस अनुभवी है। तो बस की विशेषता है यहाँ पर कि वह अनुभवी है। गुणवाचक विशेषण है ये भी। फिर है, वृद्ध व्यक्ति लाठी के सहारे चल रहा था। कैसा व्यक्ति था? वृद्ध। ये उसकी विशेषता है तो ये भी गुणवाचक विशेषण है। चौथा वाक्य देखिए, चाय में कम चीनी डालना। कम, इसमें चीनी की विशेषता है, उसका माप बताया जा रहा है कि कितनी चीनी डालना, तो ये परिमाणवाचक है। फिर है, कुछ लोग आपस में लड़ रहे थे। तो कुछ लोग थे, पता नहीं कितने, दस, बीस, तो यह शब्द संख्या बता रहा है, तो यह हुआ संख्यावाचक विशेषण। फिर है बच्चों, यह पुस्तक मेरी है। पुस्तक की विशेषता यह, यह शब्द क्योंकि एक सर्वनाम है तो यहाँ पर यह सार्वनामिक विशेषण हुआ। फिर है, मैंने एक किलो सेब खरीदे। एक किलो परिमाण बताया जा रहा है सेबों का, तो ये हो गया परिमाणवाचक विशेषण। फिर है, लेखक व उनके चार मित्र यात्रा कर रहे थे। चार मित्रों की संख्या बता रहा है, तो क्या हुआ? संख्यावाचक विशेषण। फिर है बच्चों, मेरा भाई सो रहा है। भाई की विशेषता मेरा, मेरा शब्द है सर्वनाम, तो क्या हुआ? सार्वनामिक विशेषण। फिर मधुर स्वर में गाती है। मधुर स्वर की विशेषता गुणवाचक विशेषण। तो यहीं पर हमारा पाठ समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आपको पाठ समझने में कोई परेशानी नहीं हुई होगी। तो फिर मुलाकात होगी अगले पाठ में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद। नमस्कार।